Hello guys and welcome back to your channel Exam Republic. तो दोस्तों आज मैं आपके सामने लेके आया हूं budget दो हज़ार बाईस का एक वीडियो जिसमें कि हम डिटेल में जानने वाले हैं कौन कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रहे इस साल के बजट में। तो दोस्तों ये हम कोशिश करेंगे कि एक ही वीडियो में कवर हो जाए, अगर नहीं होता है वीडियो बड़ा बनता है तो इसको दो में डिवाइड कर लेंगे, पर अब कोशिश हमारी यही रहेगी कि हम इसको एक ही वीडियो में कवर करते हैं। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं हम आज का ये वीडियो जिसमें कि हम देखेंगे बजट को पूरे डिटेल में एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। तो दोस्तों यदि आप नए हैं हमारे चैनल पे तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा, एज वही एक एक्चुअल हमारा रिवॉर्ड होता है इतनी मेहनत करने का। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। तो पहले देख लेते हैं कौन कौन से टॉपिक्स हम कवर करने वाले हैं आज के वीडियो में। तो सबसे पहले ये पांच टॉपिक्स जो हैं, basics of union budget, basics of economic survey, constitutional requirement, budget की क्या है, क्या क्या प्रोविजंस है कॉन्स्टिट्यूशन में, अकाउंट्स कौन कौन से होते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के, consolidated fund, contingency fund, public account of India, numbers budget में क्या क्या होते हैं, ये ऑलरेडी मैं लास्ट ईयर के जो वीडियो है बजट का उसमें कवर कर चुका हूं, तो ये मैं रिपीट नहीं करूंगा आज के इस वीडियो में। ये आप अगर आप देखना चाहते हैं, इनकी डिटेल जानना चाहते हैं इन पांच पॉइंट्स को लेके, तो जो लिंक आपकी स्क्रीन पे इस समय फ्लैश कर रहा है टॉप राइट हैंड कॉर्नर पे, उसको क्लिक करके आप उस वीडियो में ये पांचों के पांचों टॉपिक्स देख सकते हैं। तो ये हम आज नहीं कवर करेंगे। और क्या क्या कवर करेंगे, पहले हम बेसिक highlights देखेंगे, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखेंगे, बजट प्रोफाइल के बारे में जानेंगे, क्या साइज रहा बजट का, क्या रिसीट्स रही, क्या एक्सपेंडिचर रहा, ग्रोथ प्रायोरिटीज के बारे में जानेंगे कि क्या क्या इंपॉर्टेंट पिलर्स हैं। जैसे पिछली साल के बजट में आपको याद होगा दोस्तों कि छह पिलर्स पे बजट बनाया था, तो इस बारी चार इंपॉर्टेंट पिलर्स कह सकते हैं आप उन्हें, उन्हें नाम दिया गया है ग्रोथ प्रायोरिटीज का। तो इन चार ग्रोथ प्रायोरिटीज के बारे में जानेंगे, सोर्सेस क्या क्या हैं और यूजेस क्या क्या है मनी के। तो जो बजट की प्रोफाइल है उसमें पैसा कहाँ से आएगा और कौन कौन सी स्कीम्स में लगेगा और या किन किन स्टेट्स को कितना पैसा जाएगा वो देखेंगे। मेजर एलोकेशंस देखेंगे, इंपॉर्टेंट स्कीम्स जो जो होती हैं गवर्नमेंट की, उनमें जो मेजॉरिटी जो स्कीम्स हैं वो कौन सी है जिनमें ज़्यादा से ज़्यादा आउटले किया गया है, ठीक है। फिर फिस्कल पोजीशन पे आ जाएंगे, फिस्कल डेफिसिट के बारे में बात करेंगे, रेवेन्यू डेफिसिट के बारे में बात करेंगे। फिर लास्ट में हम जानेंगे की highlights, जो कि आपको मैं एक तरह से रिवीजन करा दूंगा पूरे वीडियो का कि क्या क्या आपको याद रखने हैं बुलेट पॉइंट्स इस वीडियो से, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट हम कवर करने वाले हैं। तो पहला देख लेते हैं, highlights देख लेते हैं। तो सबसे पहले तो इंपॉर्टेंट पॉइंट यही आता है कि एक तो साइज क्या है बजट का और कितना ग्रोथ प्रोजेक्ट कर रहा है हमारा इकोनॉमिक रिव्यू जिसके बेसिस पे हमने बजट बनाया है। तो इसके हिसाब से इकोनॉमिक ग्रोथ इंडिया की रहने वाली है नाइन पॉइंट टू परसेंट, जो कि मेजर इकोनॉमीज में सबसे ज़्यादा रहने वाली है, यानी कि हम चाइना से भी ज़्यादा ग्रो करने वाले हैं इस साल के अंदर। तो ये आपको याद रखना है, नाइन पॉइंट टू परसेंट से हम ग्रो करेंगे। तो ग्रोथ रेट ये एस्टिमेटेड है।
Sixty lakh new jobs create होने की बजट ने प्रिडिक्ट किया है। और ये चौदह सेक्टर्स के अंदर पी एल I scheme आपने बहुत सुना होगा कि प्रोडक्शन लिंक्ड जो स्कीम्स होती हैं, इंसेंटिव स्कीम्स या प्रोडक्टिविटी लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम जिनको कहा गया बजट के अंदर, अलग अलग सेक्टर की इन्होंने करी है अनाउंस। ऑटो सेक्टर है, फार्मा है, अलग अलग हैं, चौदह ऐसे सेक्टर है, इलेक्ट्रॉनिक्स है मेजर। तो इससे क्या होगा कि sixty lakh new jobs create होने की एस्टिमेट किया गया है। तो आपको यही याद रखना है, पी एल I चौदह सेक्टर्स में की गई है। अब पी एल I से क्या होगा, जॉब्स तो क्रिएट होंगी होंगी और थर्टी लाख करोड़ का बिजनेस आने वाले टाइम में क्रिएट होने वाला है। तो ये तीन पॉइंट है, पहले के दो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो आपको याद रखनी है। अब देख लेते हैं बजट प्रोफाइल। तो बजट प्रोफाइल क्या होता है बेसिकली कि आपकी एक स्टेटमेंट है, दिखाती है आपको कि कितना बजट का साइज रहा। एक तो ओवरऑल साइज पूछा जाता है, या आप कहीं लिख सकते हैं इकोनॉमी के पेपर के अंदर किसी क्वेश्चन में कि हमारा कितना साइज रहा बजट का, कितना हम स्पेंड करने वाले हैं और कितना पैसा कौन से सोर्स से आने वाला है। तो ये डायग्राम बेसिकली वही दिखा रहा है, आपको सारा याद करने की जरूरत नहीं है इसके अंदर। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट बता देता हूँ मैं आपको। बजट साइज क्या रहा, thirty nine point four five lakh crore. तो ये सारी जो फिगर्स हम बात करने वाले हैं लाख करोड़ के अंदर होगी। तो बजट का जो ओवरऑल साइज है आपको ये पूछा जा सकता है, तो कितना रहा, ऑब्जेक्टिव टाइप में ही पूछा जा सकता है, thirty nine point four five lakh crore. फिर आ जाते हैं हमें गवर्नमेंट का इसमें से हमें रेवेन्यू कहाँ से आएगा। जो लेफ्ट साइड पे फिगर्स हैं वो आपको बता रही हैं कि पैसा कहाँ से आएगा, और जो राइट साइड पे हैं जो कि पिंक में है मेजोरिटी, वो आपको बताएंगे कि पैसा कहाँ कहाँ लगेगा। तो पहले लेफ्ट साइड देख लेते हैं, ग्रॉस टैक्स रेवेन्यू रहने वाला है सत्ताईस पॉइंट पाँच आठ लाख करोड़। तो इतना पैसा गवर्नमेंट टैक्स रेवेन्यू के सोर्स से आएगा। सत्रह पॉइंट चार ज़ीरो करोड़ ये आने वाला है आपका कैपिटल आउटले से, यानी जो कैपिटल डिसइन्वेस्टमेंट करेगी गवर्नमेंट या जो उनको इन्होंने लोन्स दे रखे हैं वो वापस आएंगे, तो ये बेसिकली कैपिटल रिसीट्स के अंदर आता है। इसकी भी डिटेल आप जानना चाहते हो तो वो जो मैंने आपको पहले वीडियो बताया पिछले साल का, वो आप जाके देख सकते हैं, सारी की सारी मैंने उसमें टर्म्स को एक्सप्लेन किया हुआ है। अब आ जाते हैं राइट साइड की दो इंपॉर्टेंट चीज, स्कीम पे कितना एक्सपेंडिचर होगा। गवर्नमेंट की जो स्कीम्स होती हैं, सेंटर सेक्टर स्कीम्स होती हैं और सेंटर स्पॉन्सर्ड स्कीम्स होती हैं। मैं भी आपको बता चुका हूं डिटेल में कि दोनों में डिफरेंसेस क्या होते हैं, ठीक है। तो स्कीम एक्सपेंडिचर रहने वाला है sixteen point two four crore का, और transfers, establishment and other expenditure ये रहने वाला है तेईस पॉइंट टू वन करोड़ का। इसके अंदर इंटरेस्ट पेमेंट्स जो हैं गवर्नमेंट की वो कवर होंगी, जो ट्रांसफर कर रहे हैं हम स्टेट्स को, स्टेट्स को ग्रांट्स की फॉर्म में ट्रांसफर करते हैं, जी एस टी का पार्ट ट्रांसफर करते हैं, तो ये सब इसके अंदर आएगा। तो याद आपको क्या रखना है, यही चार बुलेट पॉइंट्स आपको याद रखने हैं। मेजरली आपको क्या याद रखना है, बजट का साइज, कैपिटल रिसीट्स कितनी है और रेवेन्यू कितना है, इतना ही याद रख लेंगे तो जो एक्सपेंडिचर साइड है वो मैं आपको आगे इंपॉर्टेंट पॉइंट उसमें आपको बता दूंगा, ठीक है। तो thirty nine point four five lakh crore.
अब इसके अंदर से ही मैंने इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लिए हैं, वो बता देता हूँ हमको। Thirty nine point four five lakh crore ये टोटल गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर रहने वाला है। बजट का साइज ये है, ये याद रखना है आपको। फोर पॉइंट सिक्स परसेंट ये इंक्रीज है as compare to the previous year। ये इंपॉर्टेंट है कि पिछले साल से हमने कितना बजट बढ़ाया है, तो फोर पॉइंट सिक्स परसेंट। इसके अंदर स्टेट्स को एक लाख करोड़ की एक्स्ट्रा सपोर्ट यानी एडिशनल सपोर्ट दिया जाएगा। ये भी हम जानेंगे कि इसके अंदर पावर जो सेक्टर है, पावर जो डिस्ट्रीब्यूशन डिस्कॉम्स हैं, उसके लिए भी इसमें पैसा है जो दिया जाएगा इसी के अंतर्गत। तो एक लाख करोड़ का एक्स्ट्रा प्रोविजन किया गया है स्टेट्स के लिए। Total receipts other than borrowings twenty two point eight four lakhs, ये आप याद रख सकते हैं। कैपिटल एक्सपेंडिचर बहुत इंपॉर्टेंट है। तो कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या होता है? बेसिकली जो कैपिटल एसेट्स बनाने में, जैसे कि इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने के लिए, जिससे कि फ्यूचर में रेवेन्यू जनरेट होता है, तो वो होते हैं हमारे कैपिटल एसेट्स। तो कैपिटल एक्सपेंडिचर जो गवर्नमेंट करने वाली है वो है seven point five lakh crore in the coming year, जिसके अंदर की ये पिछले साल जो था सिर्फ five point five four crore lakh crore था, तो सेवन पॉइंट फाइव लाख करोड़ हो जाएगा। ये thirty five point four percent increase है। तो यही चीज मार्केट को बहुत पसंद आई थी, स्टॉक मार्केट को। मैं कह रहा हूं कि आप जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है, जो फ्यूचर में एसेट्स आप क्रिएट करने वाले हैं, जिससे कि फ्यूचर में गवर्नमेंट को टैक्स रेवेन्यू मिलेगा, वो आप इंक्रीज कर रहे हैं पैंतीस परसेंट से ईयर ऑन ईयर। तो ये बहुत ही ज्यादा सिग्निफिकेंट इंक्रीज था। इससे क्या होगा कि जो पुअर लोग काम कर रहे हैं इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स पे, रोड्स बना रहे हैं, हाईवेज बना रहे हैं, उनको भी इनकम मिलेगी, रूरल इनकम बढ़ेगी और आपके कैपिटल एक्सपेंडिचर से जो एसेट बनेंगे वो फ्यूचर में रेवेन्यू जनरेट होगी। तो ये चीज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आप याद रखना कि जो कैपिटल एक्सपेंडिचर गवर्नमेंट कर रही है वो सेवन पॉइंट फाइव लाख करोड़ है और ये थर्टी फाइव परसेंट इंक्रीज है प्रीवियस ईयर से। Lastly three point trillion dollar economy हम ऑलरेडी रीच कर चुके हैं। हमारा टारगेट कितना है दो हज़ार पच्चीस तक फाइव ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी बनने का, तो थ्री ट्रिलियन डॉलर हम ऑलरेडी कर चुके हैं। तो जो आज का बजट है जो हम डिस्कस करने वाले हैं हमारा, उसके सारे के सारे जो पॉइंट्स रहेंगे वो यही रहेंगे कि हम फाइव ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी तक कैसे पहुंचे। ग्रोथ प्रायोरिटी सबसे इंपॉर्टेंट, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया पिछले साल का बजट छह पिलर्स पे खड़ा था, छह इंपॉर्टेंट पिलर्स से पिछले साल के बजट में। इस साल आप कह सकते हैं कि चार पिलर्स हैं, उसमें से जो है इंपॉर्टेंट जो हम देखने वाले हैं चारों के चारों डिटेल में जानेंगे। तो मेजरली अगर आपने ये चार पॉइंट याद रख लिए ना तो पूरा का पूरा बजट आपने पढ़ लिया समझ लीजिए। तो ये चार पॉइंट्स आप इसमें याद रखिएगा। इसके अंदर सबसे पहली बात क्या आपको समझने वाली है कि अमृत काल की बात की गई है बजट में। अब अमृत काल क्या है, जैसे कि आपको पता है हम करंट ईयर जो बना रहे हैं seventy five years of independence बना रहे हैं, जिसके अंदर की अमृत हमने ईयर सेलिब्रेट कर रहे हैं, ठीक है। तो ऐसे ही बजट में कहा गया है कि जो आने वाले पच्चीस साल हैं, जब हम इंडिया एट सेवेंटी फाइव यानी seventy five years of independence से दो हज़ार सैंतालीस में जब आप हंड्रेड इयर्स ऑफ इंडिपेंडेंस बनाएंगे, जो ये पच्चीस साल का पीरियड है, इसको कहा गया है अमृत काल। तो ये आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि अमृत काल के लिए ये बजट बनाया गया है, तभी मैंने इसको कहा है रोड मैप फॉर अमृत काल, यानी अगले आने वाले पच्चीस साल के अंदर जो होने वाली हैं चीजें उसका ये एक बेसिक रोड मैप ये बजट बताएगा। ठीक है, तो अमृत काल की बात की गई है सबसे पहले। फिर चार बजट के अंदर जो पिलर्स हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, देख लेते हैं कौन कौन से हैं। सबसे पहले पीएम गति शक्ति, तो ये मैं आपको बहुत ही डिटेल में बता चुका हूँ, इसके ऊपर एक अलग मेंस बूस्टर शॉट का मैंने आपको वीडियो दिया था, जिसका कि लिंक आपकी स्क्रीन के टॉप राइट कॉर्नर पर इस समय फ्लैश कर रहा होगा, तो उसको क्लिक करके आप ये पीएम गति शक्ति का डिटेल में समझा सकते हैं। मैं आज के वीडियो में भी आपको समझाऊंगा क्या है ये, लेकिन अगर आप और डिटेल में जानना चाहते हैं पूरा इसके बारे में, तो वो स्कीम के बारे में, तो उस लिंक पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। फिर सेकंड है इंक्लूसिव डेवलपमेंट, इसके बारे में भी हम जानेंगे कि क्या है, इसके अंदर क्या क्या चीज़ें कवर की गई हैं। फिर ये थर्ड है productivity enhancement and investment, sunrise opportunities, energy transition and climate action, third point ये है। और फोर्थ है फाइनेंसिंग ऑफ इन्वेस्टमेंट, कि हम जो ये इन्वेस्टमेंट्स होंगी इनको फाइनेंस कैसे करने वाली है गवर्नमेंट। तो ये चार पॉइंट आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्लाइड है ये, इसके अंदर आपको क्वेश्चन बन सकता है और आप इसमें लिख भी सकते हैं, आप एसे में लिख सकते हैं, इकोनॉमी पे अगर आ जाए कोई एसे या इकोनॉमी के ऊपर कोई भी क्वेश्चन आ जाए आपके स्कीम से रिलेटेड या इंडिया के ग्रोथ से रिलेटेड, तो आप उसमें ये लिख सकते हैं। तो ये चार के चार पॉइंट आपको याद रखने हैं, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अब देख लेते हैं सबसे पहले कि अमृत काल के बारे में जो बात की गई है इसमें क्या क्या है, गोल्स क्या क्या है India at seventy five to go at India at hundred. तो सबसे पहले focus on growth and inclusive welfare, फिर है promotion of technology enabled development, energy transition and climate action. तो वही चीजें हैं जो हमने अभी डिस्कस करी हैं। Virtuous cycle starting from private investment crowded in by the public capital investment. इसका मतलब क्या है कि जो कैपिटल इन्वेस्टमेंट गवर्नमेंट कर रही है उससे क्या होगा, डिमांड इकोनॉमी में इंक्रीज होगी और उसकी वजह से प्राइवेट इन्वेस्टमेंट भी क्राउड इन होगी, मतलब प्राइवेट लोग जो कंपनीज हैं वो भी इन्वेस्ट करना शुरू कर देंगे इकोनॉमी में, तो उससे क्या होगा, बूस्ट होगी ये हमारी इकोनॉमी। तो ये एक साइकिल है कि जो कि पब्लिक कैपिटल एक्सपेंडिचर से प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को इंक्रीज करने के लिए, ठीक है। और क्या प्रायोरिटीज हैं ये चारों के चारों मैं आपको बता ही चुका हूँ, जिसको हम डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले आते हैं पीएम गति शक्ति के ऊपर। ये क्या कहते हैं पीएम गति शक्ति का, जैसे कि मैंने आपको बताया पूरा डिटेल वीडियो है, उसमें भी आप देख सकते हैं, इसमें हम ब्रीफ में डिस्कस करने वाले हैं। तो सेवन इंजन्स हैं जो कि पीएम गति शक्ति के बारे में। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए पीएम गति शक्ति जो है वो इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड है, कि जो हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट है उसको कैसे बूस्ट करना है, ये उससे रिलेटेड है, ठीक है। तो रोड्स हो गई, रेलवेज इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया, airports, ports, mass transit, waterways and logistics infrastructure. तो ये सात इंफ्रास्ट्रक्चर के जो सेगमेंट्स हैं आप कह सकते हैं, वो पीएम गति शक्ति के अंदर कवर किए गए हैं। और ये क्या है, इनको अलाइन किया गया है सेवन इंजन्स को नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन के साथ। तो जो इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन में हमने जो दो हज़ार तीस तक जो फंडिंग डालनी है इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर, उसके साथ इसको अलाइन किया गया है। ठीक, तो ये डिटेल में है, कुछ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, देख लेते हैं। रोडवेज का जैसे कि ये कह रहे हैं कम ढाई पच्चीस हज़ार किलोमीटर हम नेशनल हाईवेज बनाएंगे करंट ईयर में, यूनिफाइड लॉजिस्टिक्स इंटरफेस प्लेटफॉर्म बनाएंगे, open source mobility of stock. तो ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, यही इंपॉर्टेंट याद रखिए, पच्चीस हज़ार किलोमीटर बनाएंगे हम करंट ईयर में। फिर आ जाते हैं रेलवेज के ऊपर, integration of postal and railway network, one station one product. तो जैसे कि आपको पता है one district one product scheme है उत्तर प्रदेश की, तो ये वैसे ही एक स्कीम इन्होंने बनानी है रेलवेज के अंदर कि एक स्टेशन के साथ एक प्रोडक्ट जो फेमस करेंगे हम उस एरिया में। Four four hundred new generation Vande Bharat train, बहुत इंपॉर्टेंट है कि अभी दो ही वंदे भारत ट्रेन चल रही है, ये कह रहे हैं हम चार सौ नई और चलाने वाले हैं आने वाले सालों में। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि चार सौ नई वंदे भारत ट्रेन चलेंगी। Multi modal connectivity between urban transport, railway station, ये अर्बन लास्ट माइल कनेक्टिविटी के अंदर आ गया। तो बेसिकली आप देखेंगे इसमें कनेक्टिविटी पे ही फोकस किया गया है। अगला है नेशनल रोपवेज डेवलपमेंट प्लान, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। रोपवेज जो ये ट्रॉलीज होती हैं इनको प्रमोट करेगी गवर्नमेंट, एक नई स्कीम बनाई गई है इसके बारे में आ, आपको मैं आगे पूरी बताऊंगा स्कीम के बारे में अगली स्लाइड में कि क्या है ये स्कीम, इसको डिटेल में हम समझने वाले हैं अगली दो स्लाइड के अंदर। ठीक है, capacity building project for infrastructure project, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। फिर क्या कह रहे हैं जी, तो मैं आपको सारे पॉइंट बता चुका हूँ। पच्चीस हज़ार किलोमीटर बनाएंगे, मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क्स बनाएंगे चार लोकेशंस के अंदर, ठीक है, one station one product concept बनाया जाएगा बिजनेसेस को प्रमोट करने के लिए, four hundred new Vande Bharat train, hundred P M Gati Shakti cargo terminals बनाए जाएंगे इन नेक्स्ट थ्री इयर्स। ठीक, फिर है आती है पर्वतमाला, जो रोपवेज मैंने आपको बताया जो ट्रॉलीज लगाने का प्लान है, इसके लिए एक नई स्कीम बनाई गई है, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि नई स्कीम में पूछी जा सकती है एग्जामिनेशन के अंदर। तो नेशनल रोपवेज डेवलपमेंट प्रोग्राम इसका नाम रखा गया है, इसको कहा गया है पर्वतमाला। तो जैसे आपको पता है भारतमाला है हमारा, सागरमाला स्कीम्स हैं, तो इसका नाम रखा गया पर्वतमाला। तो जो हिली एरियाज हैं उसके अंदर ये रोपवेज लगाई जाने वाली हैं। और ये क्या है, आठ रोपवेज प्रोजेक्ट्स इन्होंने आइडेंटिफाई कर लिए हैं ऑलरेडी, जो कि सिक्सटी किलोमीटर इन लेंथ है टोटल, और ये F Y twenty twenty two twenty three में पी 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 मोड में कंप्लीट किए जाएंगे। अब सिक्सटी किलोमीटर आपको कम लग रहा होगा, पर ये रोपवेज में देखेंगे, हिली एरियाज में कनेक्टिविटी के लिए देखेंगे तो ये बहुत ज़्यादा है, और ये बहुत ही बढ़िया स्कीम जो है ये नई लाई गई है। तो ये आप इंपॉर्टेंट स्कीम है, याद रखिएगा।
ये इसके अंदर इसकी डिटेल्स हैं जो ये कह रहे हैं आठ रोपवेज प्रोजेक्ट्स हैं। इसके अंदर क्या क्या ऑब्जेक्टिव है इनका, sustainable alternative to conventional roads. पहाड़ों में कन्वेंशनल रोड बनाना थोड़ा मुश्किल हो जाता है तो रोपवेज लगाएंगे, ये ज़्यादा ईजी कनेक्टिविटी होती है। कनेक्टिविटी होगी, कम्यूटर्स होगी, टूरिज्म को प्रमोट करेगा। अगर आप अच्छे हिल स्टेशन बनाएंगे, आप स्विट्जरलैंड का एग्जांपल लीजिए, जहाँ जहाँ वो पहुँच नहीं पाती रोड्स या ट्रेन्स तो वो वहाँ पे रोपवेज लगा लेते हैं। उससे क्या होता है, टूरिस्ट भी अट्रैक्शन होती है और आपको उस एरिया की डेवलपमेंट भी होती है, ठीक है। तो प्रमोट टूरिज्म, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एक नई स्कीम है, आपको याद रखना है, Parvatmala national ropeways development programme. अब आ जाते हैं हम सेकंड प्रायोरिटी पे, इंक्लूसिव डेवलपमेंट में। तो इसमें हम अलग अलग इंक्लूसिव में तो सारी चीज़ें हमें देखनी पड़ेंगी कौन कौन से सेगमेंट्स के अंदर जोड़ा गया। तो सबसे पहले एग्रीकल्चर के बारे में ये बात कर रहे हैं कि टू पॉइंट सेवन लाख करोड़ की डायरेक्ट पेमेंट की गई है फार्मर्स को for procurement of wheat and paddy. तो ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको ये बस फिगर याद रख सकते हैं आप इसके अंदर। नेचुरल फार्मिंग को प्रमोट करेंगे, ठीक है, फार्मर लैंड्स में, जो कि पाँच किलोमीटर वाइड कॉरिडोर्स बनाए जाएंगे रिवर गंगा के साथ साथ। किसान ड्रोन्स के बारे में बात की गई है कि किसान ड्रोन्स को यूज किया जाएगा for crop assessment, digitalisation of land records, spraying of insecticides and nutrients. तो किसान ड्रोन्स याद रख लीजिए, नेचुरल फार्मिंग याद रख लीजिए, two point three seven lakh crore ये आप याद रख लीजिए। तीन पॉइंट है हाईलाइट किए हुए, यही याद रखने हैं आपको। फिर इसके अंदर क्या बात हो रही है, रिवर लिंकिंग प्रोजेक्ट्स। तो ये मोदी जी का बहुत इंपॉर्टेंट एक प्रोजेक्ट है, जो विजन है उसके अंदर कि रिवर लिंकिंग करी जाए, नदियों को आपस में जोड़ा जाए। जिस रिवर्स के पास एक्सेस वाटर है वहां से हम जहाँ पे वाटर कम है, ड्रॉट प्रोन एरियाज हैं, वहां पे हम इसको ट्रांसफर कर सकें। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट जो है केन बेटवा लिंक प्रोजेक्ट से आपको पता ही होगा, इसके लिए चौदह सौ करोड़ दिए गए हैं इसके अंदर, और पांच और रिवर लिंकिंग प्रोजेक्ट्स आइडेंटिफाई किए गए हैं पेनिनसुलर इंडिया में, यानी साउथ इंडिया के अंदर जहाँ पे कि आपको पता है रिवर पेरिनियल नहीं होती है, इसीलिए इनको कनेक्ट करना जरूरी है। तो ये पांच रिवर प्रोजेक्ट्स और आइडेंटिफाई किए गए हैं और उनके लिए भी एलोकेशन की गई है इस बजट के अंदर। तो रिवर लिंकिंग हो गई। फिर आ जाते हैं हम एम एस एम ई में। ये इतने इंपॉर्टेंट नहीं है इसमें कि इन्होंने बस पोर्टल इंटरलिंक करने की बात की है कि उद्यम, ई श्रम, एन सी एस, आसीम पोर्टल्स को इंटरलिंक किया जाएगा। दो लाख करोड़ का एडिशनल क्रेडिट दिया जाएगा एम एस एम ई को under C G T M S E scheme. तो C G T M S E scheme जो होती है, जो जिसमें कि गवर्नमेंट आपको लोन्स देती है छोटी एंटरप्राइजेस को, एम एस एम ई को, विदाउट एनी कोलेटरल सिक्योरिटी। तो उसके अंदर दो लाख करोड़ और दे दिए गए हैं, ठीक है। और एक ये प्रोग्राम छह हज़ार करोड़ का रोल आउट करने की बात की गई है, रैम्प, इसका मतलब है raising and accelerating M S M E performance. तो ये भी एक नई स्कीम इसके अंदर एम एस एम ई के लिए लॉन्च की गई है गवर्नमेंट द्वारा। तो ये इसका एक स्क्रीनशॉट है जो इसका इन्फोग्राफिक है, जिसके अंदर की आप पूरा देख सकते हैं। ये चीज़ें मैंने आपको पिछली स्लाइड में बताई हैं, C G T M S M E, linking of portals और रैम्प प्रोग्राम।
फिर हम देखते हैं एजुकेशन से रिलेटेड क्या क्या बात की गई है। अब ये सारे पॉइंट्स हैं, आपको सारे इसका आप याद करना चाहे तो कर सकते हैं, पर मैंने इंपॉर्टेंट कुछ सिलेक्ट करे हैं वो आप देख लीजिए। डिजिटल यूनिवर्सिटी सेट की जाएगी फॉर यूनिवर्सल एजुकेशन, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट नहीं है, डिजिटल यूनिवर्सिटी बनाई जाएगी, ठीक है। सेकंड मैंने कौन सा आइडेंटिफाई करा है, one class one T V channel programme, जिसमें कि अभी बारह चैनल आते हैं, इसको दो सौ चैनल के लिए एक्सपैंड कर दिया जाएगा। तो कोविड के चलते ये ऑनलाइन चैनल बारह लॉन्च किए गए थे, अब इनको दो सौ चैनल के अंदर कन्वर्ट कर दिया जाएगा कमिंग ईयर के अंदर। और बाकी आप और भी देख सकते हैं इसके अंदर, ठीक है। सेवन फिफ्टी वर्चुअल लैब्स बनाई जाएंगी साइंस और मैथमेटिक्स की, सेवनटीन स्किलिंग ई लैब्स बनाई जाएंगी। इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, दो जो इंपॉर्टेंट है ये आपको याद रखने हैं। हेल्थ का देख लेते हैं ऐसे ही, तो हेल्थ के अंदर क्या है, national digital health ecosystem will be rolled out. तो जो हेल्थ इकोसिस्टम है उसको डिजिटाइजेशन करने की बहुत पुरानी बात चल रही है, तो यही इसका अंदर कहा गया है कि नेशनल डिजिटल हेल्थ इकोसिस्टम बनाया जाएगा। एक ऐसे आधार कार्ड है वैसे एक आपका मेडिकल कार्ड बना दिया जाएगा, जिसके अंदर आपकी सारी डायग्नोस्टिक हिस्ट्री, प्रीवियस जो भी आपने मेडिकेशन ली है प्राइवेट में या पब्लिक में, सारा इंटरलिंक किया जाएगा। ये इंपॉर्टेंट है। फिर एक मेंटल हेल्थ के लिए भी टेली प्रोग्राम, यानी कि आप ऑनलाइन आप मेंटल हेल्थ से आप अपने डॉक्टर को दिखा सकते हैं, ये लॉन्च किया जाएगा। अब ये किस लिए कि कोविड की वजह से जो मेंटल हेल्थ इश्यूज हैं वो बढ़ गए हैं, इसलिए इसको किया जा रहा है। फिर आपको याद क्या करना है, आपको पता ही होगा, मैंने आपको ये एक स्कीम में भी बताया था कि जो हेल्थ मिनिस्ट्री की स्कीम्स हैं वो तीन मेजर अम्ब्रेला स्कीम्स के अंदर सारी की सारी कन्वर्ट कर दी गई हैं, सारी की सारी इंटीग्रेट कर दी गई हैं। कौन कौन सी थी? मिशन शक्ति, मिशन वत्साल्य और पोषण टू। तो ये तीन स्कीम जो हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये इनको इंटीग्रेट करेंगे कमिंग ईयर के अंदर। ये पहले भी अनाउंसमेंट कर चुकी है गवर्नमेंट। और लास्टली दो लाख आंगनबाड़ी को सक्षम आंगनबाड़ी में अपग्रेड किया जाएगा। तो ये तीन पॉइंट आप हेल्थ से रिलेटेड इंपॉर्टेंट जो है वो आपको याद रखने हैं। इंक्लूसिव फोकस, अब ये इंक्लूसिव वाला ही चल रहा है, मैंने आपको बताया ना इसमें सब कवर्ड होंगे। तो इसमें और क्या क्या इंपॉर्टेंट है, three point eight lakh households under हर घर नल से जल योजना। तो ये इस बारे जो आपको मैं आप आगे आ, आने वाली स्लाइड्स में एलोकेशंस के बारे में जहां हम जानेंगे कि स्कीम को कितना पैसा दिया गया है, उसके अंदर जो जल शक्ति मिशन है उसके लिए बहुत ज़्यादा पैसा दिया गया है। तो हर घर नल से जल योजना के अंदर three point eight lakh crore household cover किए जाएंगे। eighty lakh houses under P M Awas Yojana ये होगा। उसके बाद एस्पिरेशनल ब्लॉक स्कीम के बारे में जो लैग कर रहे हैं डिस्ट्रिक्ट उन पर फोकस किया जाएगा। नया एक स्कीम शुरू किया गया वाइब्रेंट विलेजेस प्रोग्राम, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको याद रखना है, जैसे पर्वतमाला याद रखना है। वाइब्रेंट विलेजेस प्रोग्राम क्या है कि जो बॉर्डर पे विलेजेस हैं जो कि पीछे रह गए हैं, जो कि नॉर्दर्न बॉर्डर है पाकिस्तान से हमारे चाइना से, उनकी डेवलपमेंट के लिए फोकस के लिए एक स्पेशल प्रोग्राम लॉन्च कर रही है गवर्नमेंट, वाइब्रेंट विलेजेस प्रोग्राम, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना है। डिजिटल बैंकिंग करी जाएगी पूरे पोस्ट ऑफिस, सारे पोस्ट ऑफिस की, ठीक है। seventy five digital banking units in seventy five district by schedule commercial banks.
फिर ये जो पी एम जो मैंने आपको बताया नॉर्थ ईस्टर्न रीजन के लिए एक नई स्कीम लॉन्च की गई है, इसका नाम रखा है P M divine. Very very important scheme. ये आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा किसी न किसी मेंस एग्जाम में या ऑब्जेक्टिव टाइप में, प्रीलिम्स में भी पूछा जा सकता है कि पीएम डिवाइन स्कीम क्या है। तो पीएम इस डिवाइन स्कीम की फुल फॉर्म है development initiative for north eastern region. P M development initiative for north development region, ये इसकी फुल फॉर्म है। अब इसमें होगा क्या क्या, funding infrastructure and social development projects, initial allocation of पंद्रह सौ करोड़। दो लाइनें आप याद रख लेंगे, बहुत है कि जो वहां पे नॉर्थ ईस्टर्न रीजन है उसमें इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने के लिए, सोशल डेवलपमेंट प्रोग्राम्स के लिए वहां पे ये की जाएगी और पंद्रह सौ करोड़ का इसमें इनिशियल बजट दिया गया है। और इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, livelihood opportunities for youth and women. वहां पे जो लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटीज है यानी कि जॉब्स प्रोवाइड कराने का काम होगा इन स्कीम के अंतर्गत, ठीक है। आत्मनिर्भरता इन डिफेंस, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट स्लाइड है, आप इसको बहुत अच्छे से देखिएगा। अड़सठ percent of the capital procurement budget and mark for domestic industry. तो जो डिफेंस के लिए एलोकेशन की गई है उसके अंदर अड़सठ परसेंट जो है वो हम डोमेस्टिक इंडस्ट्री से प्रोक्योर करने वाले हैं, up from fifty eight percent in previous. तो दस परसेंट इंक्रीज किया गया है इस एलोकेशन के अंदर। तो हम आत्मनिर्भरता इन डिफेंस के अंदर बढ़ रहे हैं। तो जैसे कि आपको पता ही है कि हम कुछ देशों के साथ, अब हमारा टारगेट है कि हम जो डिफेंस के इक्विपमेंट्स हैं हम और देशों को बेचें, जैसे कि ब्रह्मोस मिसाइल हम फिलीपींस या वियतनाम से डिस्कशन चल रही है हमारी, तो उसी के अंतर्गत ये हम आत्मनिर्भर बने, जो बाहर से हम प्रोक्योर करते हैं चीज़ें, जो डिफेंस के इक्विपमेंट है वो अब अड़सठ परसेंट हम इंडिया में ही बनाने वाले हैं। Defense R and D units to be open for industries, for startup, academia with twenty-five percent of defense budget marked for it. तो पच्चीस percent of the defense budget ये हमारा जो है ये आर एंड डी के लिए लगाया गया है डिफेंस के, ठीक है। Independent nodal umbrella body to be set up for meeting testing and certification requirement. तो इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, अड़सठ परसेंट आपको याद रखना है और पच्चीस परसेंट जो डिफेंस का बजट है वो लगेगा are and D के अंदर डिफेंस की, ठीक है। तो अब आ जाते हैं हम तीसरे पिलर के ऊपर, जो तीसरा प्रायोरिटी है हमारी प्रोडक्टिविटी एनहांसमेंट एंड इन्वेस्टमेंट। तो इसके अंदर सबसे पहला क्या है कि ease of doing business two point O launch करेगी गवर्नमेंट, जिसके अंदर की ट्रस्ट बेस्ड गवर्नेंस होगी, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर क्या क्या है ये आप देख ही सकते हैं, integration of central and state level system to I T P, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। ये इसके अंदर आपको ये देखना है कि जो ईज ऑफ गवर्नेंस है उसके लिए गवर्नमेंट क्या डिजिटाइजेशन के जो स्टेप्स नहीं है वो दिखाए गए हैं बेसिकली इसके अंदर। तो इंटीग्रेशन होगी सेंटर और स्टेट लेवल्स की, ठीक है, जो उनके सॉफ्टवेयर अलग अलग डिपार्टमेंट चला रहे हैं उनको इंटीग्रेट करा जाएगा, आपस में वो आ, बात कर सकें सॉफ्टवेयर, यानी कि इंफॉर्मेशन ट्रांसफर हो सके वो किया जाएगा। Unique land parcel identification system होगा फॉर लैंड रिकॉर्ड्स के लिए, लैंड रिकॉर्ड्स का डिजिटाइजेशन का फोकस है गवर्नमेंट का, तो उसके बारे में बात की गई है। सी पी एस एक बनाया जाएगा for voluntary winding up of companies. ठीक है, end to end e billing system and utilization surety bonds in government procurement. तो ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको बस यही याद रखना है कि डिजिटाइजेशन पे गवर्नमेंट का फोकस है इसके अंदर। Support of five G under P L I scheme. तो जो फाइव जी के बारे में बात की गई है बजट के अंदर, आपको पता ही होगा कि इस साल जो है अगला फाइनेंशियल ईयर है, यानी कि उसके अंदर फाइव जी इंडिया में लॉन्च करने की पूरी तैयारी कर रही है गवर्नमेंट, और इसके लिए फाइव जी को पी एल I scheme यानी productivity link scheme incentive scheme के अंदर एक इनिशिएटिव के अंदर इसको लाया गया है। Opening of a defence R and D for industry startups and academia, ये मैं बता चुका हूँ। सिक्सटी एट परसेंट ये आपको मैं बता चुका हूँ पिछली स्लाइड में। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो हाईलाइट किए मैंने, ये आपको याद रखने हैं इस स्लाइड से। अगला देख लेते हैं प्रोडक्टिविटी एनहांसमेंट वाले थर्ड पिलर में issuance of chip embedded e passports. तो आपको ये पता ही होगा ई पासपोर्ट्स आ रहे हैं, इलेक्ट्रॉनिक पासपोर्ट जिसके अंदर की चिप होगी। तो ये इसमें कहा गया है कि इस साल हम लॉन्च करने वाले हैं। बहुत इंपॉर्टेंट अब ये पॉइंट है जो फोर्थ पॉइंट है, बैटरी स्वैपिंग पॉलिसी लाएगी गवर्नमेंट। तो क्या है कि जो आपको पता ही है ईवीज यानी इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स पे गवर्नमेंट का बहुत फोकस है। अब क्या होता है कि बैटरी को रिचार्ज करने के लिए पूरी गाड़ी को खड़ा करना पड़ता है आपको, जब तक गाड़ी रिचार्ज नहीं होती है। तो इस प्रॉब्लम को ओवरकम करने के लिए बैटरी स्वैपिंग पॉलिसी लाएगी, जिसके अंदर कि भाई आप अपनी ईवी की बैटरी निकालिए गाड़ी की, दूसरी चार्ज बैटरी लीजिए, गाड़ी में लगाइए और चलिए, और वो बैटरी आप वहीं छोड़ दीजिए। तो इससे रिलेटेड एक पॉलिसी गवर्नमेंट लाने वाली है करंट फाइनेंशियल ईयर में। Transition to carbon neutral economy, तो उसके अंदर जो थर्ड पॉइंट है ग्रोथ प्रायोरिटीज का, उसके अंदर एक क्लाइमेट एक्शन के बारे में बात की गई है। तो वो जो कार्बन न्यूट्रल इकोनॉमी की बात हो रही है उसकी तरफ बढ़ रहे हैं हम। दो हज़ार सत्तर का लक्ष्य रखा है हमने कार्बन न्यूट्रल होने के लिए, जीरो नेट एमिशंस के लिए। तो उसी के प्रति ये जो है गवर्नमेंट ने एलोकेशन की है। तो एलोकेशन क्या है? Allocation of nine thousand five hundred crore propose for P L I scheme for manufacturing of high efficiency modules. तो इसके अंदर भी जो एफिशिएंट जो मॉड्यूल्स बनाने के लिए, गाड़ियां बनाने के लिए, या फिर जो हमारे कार्बन न्यूट्रलिटी को कंट्रीब्यूट करेंगे, उसके लिए उन्नीस हज़ार पाँच सौ करोड़ का गवर्नमेंट ने एलोकेशन किया है। और जो इंपॉर्टेंट इसके अंदर है, proposal to co fire five to seven percent biomass pellets in thermal power station, C O two savings of thirty eight M M T expected. तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट मेरे को लगा जो आपको इसमें से याद करना है। ठीक है, four pilot projects for coal gasification and conversion of coal, ये भी एक पॉइंट है इसके अंदर। अब आ जाते हैं हम लास्ट पिलर के ऊपर जो कि है ग्रोथ प्रायोरिटीज का फाइनेंसिंग ऑफ इन्वेस्टमेंट। तो फाइनेंस कैसे करने वाली है गवर्नमेंट अपनी इन्वेस्टमेंट को? जब हमने कहा देखा कि कैपिटल एक्सपेंडिचर भी गवर्नमेंट बढ़ा रही है, स्कीम्स में एलोकेशन भी बढ़ा रही है, तो वो कहाँ से फाइनेंस होगा, उसकी बात की गई है इस फोर्थ पिलर के अंदर। Priority capital expenditure up by thirty five point four percent. अब ये मैं आपको बता चुका हूँ कि साढ़े सात लाख करोड़ का हम कैपिटल एक्सपेंडिचर करने वाले हैं, पैंतीस परसेंट अप है। तो ये फर्स्ट पॉइंट जो ग्रीन में आप देख रहे हैं ये आपको याद करना है। Continue public investment to pump prime private investment, ये मैं आपको बता दिया कि गवर्नमेंट जो कैपिटल एक्सपेंडिचर कर रही है वो क्राउड इन करने के लिए कर रही है प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को। नेक्स्ट पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है, introduction of digital rupee by R B I. जो आरबीआई है वो अपनी क्रिप्टो करेंसी लाने वाली है जिसको कि नाम दिया गया है डिजिटल रूपी, वो लॉन्च करने वाले हैं हम करंट ईयर के अंदर। इंफ्रास्ट्रक्चर स्टेटस दिया जाएगा डाटा सेंटर्स को, एनर्जी स्टोरेज सिस्टम को। इससे जो हमारे डेटा सेंटर्स है वो इंडिया में बनाए जाएंगे, तो जो बाहर डेटा स्टोरेज होता है वो नहीं होगा, सिर्फ डेटा सिक्योरिटी के लिए। तो इसको इन्होंने इंफ्रास्ट्रक्चर स्टेटस दे दिया जिससे कि इंफ्रास्ट्रक्चर से जो भी रिलेटेड इनकी इंसेंटिव्स हैं वो इस सेक्टर को मिल सकें। वेंचर कैपिटल और प्राइवेट इक्विटी पे फोकस किया जाएगा, ये एक इसमें और पॉइंट है, ठीक है। तो इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, डिजिटल रुपी। तो क्रिप्टो करेंसी लाने वाली है जो सेंट्रल गवर्नमेंट, उसका नाम रखा गया डिजिटल रुपी। तो ये स्लाइड का आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। R B I to introduce digital rupee using blockchain and other technology starting F Y twenty twenty two twenty three. तो इस साल में इनको डिजिटल रुपी ये करने वाले हैं और ये डिजिटल इकोनॉमी को बूस्ट करेगा। ये एक नॉर्मल रुपी है, जैसे आप सौ रुपये का नोट जेब में रखते हैं तो वैसे ही आप ये ऑनलाइन किसी मेथड से क्रिप्टो करेंसी के फॉर्म में लीगल टेंडर होगा ये, जो कि बाकी क्रिप्टो करेंसीज इंडिया में नहीं है, तो आप इसको दुकान पे आप चला सकते हैं, जो आपके फोन में पड़ा होगा डिजिटल ई रुपी, ठीक है। अब फटाफट से हम दो तीन स्लाइड देखेंगे जिसमें मैं आपको ग्राफ्स दिखाऊंगा, ज़्यादा कुछ नहीं है इसके अंदर। आपको ये मेजोरिटी में लास्ट जो आपको बताई थी वीडियो पिछले साल की, उसमें भी सेम इतना ही अप्रॉक्सीमेट रहते थे ये, तो ये ज़्यादा मैं इस पर फोकस नहीं करूंगा, आपको ओवरव्यू दूंगा एक। सोर्सेज ऑफ मनी, पैसा कहाँ कहाँ से आने वाला है, ठीक है। तो बोरोइंग्स ये हमारी अदर लाइबिलिटीज ये पैंतीस परसेंट के अराउंड रहने वाली है मेजोरिटी, जो कि हमारा सोर्स है मनी का, बोरोइंग्स एंड अदर लाइबिलिटीज। फिर जी एस टी से हमें कितना पैसा मिल रहा है, सिक्सटीन परसेंट मिल रहा है, और इनकम टैक्स से मिल रहा है पंद्रह परसेंट। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। जी एस टी जो हमारा है वो सिक्सटीन परसेंट कंट्रीब्यूट करता है, इनकम टैक्स हमारा फिफ्टीन परसेंट कंट्रीब्यूट करता है हमारे सोर्सेज ऑफ मनी में गवर्नमेंट के, और बोरोइंग्स जो है वो थर्टी फाइव परसेंट करती है। और बाकी तो इसमें देख ही रहे हम थोड़े थोड़े से हैं, वो इतने इंपॉर्टेंट नहीं है। फिर आते हैं यूजेस ऑफ मनी, पैसा कहाँ का यूज करती है गवर्नमेंट, ठीक है। Transfers, other transfers and finance commission दस परसेंट जो स्टेट्स को देती है गवर्नमेंट, ठीक है। सब्सिडीज आठ परसेंट पे, डिफेंस पे आठ परसेंट, तो ये इंपॉर्टेंट है, डिफेंस पे कितना खर्च होता है और सब्सिडी पे आठ आठ परसेंट होता है, ठीक है। और सेंट्रल सेक्टर स्कीम्स पे पंद्रह percent, central sponsored scheme पे नौ परसेंट, तो सेंट्रल सेक्टर पे पंद्रह और स्पॉन्सर्ड पे नौ। और लास्टली इंटरेस्ट पेमेंट जो गवर्नमेंट ने लोन्स ले रखे हैं उस पर बीस परसेंट गवर्नमेंट अपना पैसा दे दिया। ये हमारा एक डिवीजन है कि कहाँ कहाँ यूज होता है पैसा।
Majority of allocation, majority allocations कहाँ कहाँ होती है, सबसे ज़्यादा पैसा हम कहाँ लगा रहे हैं? वैसे डिफेंस पे इस चार्ट के अंदर मैं आपको दिखा रहा हूँ, ट्रांसपोर्ट पे सबसे ज़्यादा इस बार हमारा गवर्नमेंट फोकस करने वाली है, इंफ्रास्ट्रक्चर पे पी एम गति शक्ति के अंडर, ये आपको याद रखना है। फिर आता है रूरल डेवलपमेंट और लास्ट में एग्रीकल्चर। तो ये टॉप थ्री हमारे हैं जिसपे गवर्नमेंट मेजर एलोकेशन करने वाली है, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा तो मैंने जैसे कि आपको बताया डिफेंस पे three point eight five lakh crore, ठीक है। ये पूरा ब्रेकअप है आपका three point four five crore का कि कितने सेक्टर में कौन कौन सा हम दे रहे हैं। तो मेजॉरिटी हमने दे दिया आपको डिफेंस में three point eight five crore, ठीक है। उसके बाद आता है इंटरेस्ट पे, इंटरेस्ट हमने देखा बीस परसेंट गवर्नमेंट का पैसा ले जाती है, तो नाइन पॉइंट फोर लाख करोड़ जो है ये हम देने हैं इंटरेस्ट पेमेंट, जो गवर्नमेंट का लोन्स है उन पे इंटरेस्ट। फिर एग्रीकल्चर पे one point five one lakh crore, education पे one point zero four, health पे पॉइंट एट सिक्स लाख करोड़ और ट्रांसपोर्टेशन पे three point five one lakh crore. तो defence number one, transport number two और एग्रीकल्चर थ्री, एजुकेशन फोर, फिर हेल्थ जो है हमारा फिफ्थ पोजीशन पे आ रहा है एक्सपेंडिचर पे। तो अगर आप मोटी मोटी फिगर्स इसमें से याद रख लेंगे तो सही रहेगा, नहीं तो ये रैंकिंग भी आप याद रखेंगे तो बहुत इंपॉर्टेंट आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। स्कीम वाइज देखें तो मनरेगा पे जो है वो देख लीजिए कितना लगा इस बारी गवर्नमेंट ने पच्चीस परसेंट रिडक्शन की है मनरेगा के बजट के अंदर। जो पिछले साल अट्ठानवे हज़ार करोड़ था, इस साल गवर्नमेंट ने बजट किया है तिहत्तर हज़ार करोड़ को, ठीक है। पी एम किसान पे थोड़ा सा मार्जिनल इंक्रीज है। अब अब देखिए जल शक्ति मिशन पे, तो जल शक्ति मिशन का पैंतालीस हज़ार करोड़ से इन्होंने कर दिया साठ हज़ार करोड़। जो हर जल नल की हमने बात की थी, नल से जल, तो वो इसमें साठ हज़ार करोड़ कर दिया गया है, तैंतीस परसेंट इंक्रीज है इसके अंदर। और सबसे ज़्यादा इंक्रीज कहाँ किया होगा? अब जब गवर्नमेंट का फोकस ही गति शक्ति पे है तो सबसे ज़्यादा किस पे होगा? इंफ्रास्ट्रक्चर पे। तो ग्राम सड़क योजना, ऐसे आप इसे याद रख सकते हैं। चौदह हज़ार करोड़ से उन्नीस हज़ार करोड़ इसको बजट किया गया, पाँच हज़ार करोड़ का इंक्रीज दिया गया ग्राम सड़क योजना का, और इसका अंदर पैंतीस परसेंट इंक्रीज किया गया है। तो ये मेजॉरिटी स्कीम्स हैं, इसमें आप ये याद रखिए कि मनरेगा का कम कर दिया गया है और जल शक्ति मिशन का बढ़ा दिया गया है, ग्राम सड़क योजना का भी बढ़ा दिया गया है। बाकी ब्रेकअप आप देख सकते हैं। फाइनेंसिंग ऑफ इन्वेस्टमेंट में थोड़े से पॉइंट इंपॉर्टेंट है। अब इसमें क्या क्या रह गया कि फिस्कल डेफिसिट्स क्या रहने वाला है। तो फिस्कल डेफिसिट जो है अब स्टेट्स का है, इसके अंदर बात कर रहा है बजट की दो हज़ार बीस इक्कीस में इसका रिवाइज एस्टिमेट करा गया है चार पॉइंट छह परसेंट और जो इक्कीस बाईस में जो है इसको करा गया है बजट इसमें तीन पॉइंट सात परसेंट रहने वाला है। स्टेट्स की बात हो रही है ये, ठीक है। और लास्टली स्टेट्स को कह रहे हैं कि ये allowing states a fiscal deficit of four percent of G S D P of which point five percent will be tied to power sector reform. तो स्टेट्स को कमिंग ईयर में four percent of the state G D P जो है वो अलाउ किया जाएगा फॉर फिस्कल डेफिसिट। इसके अंदर की पॉइंट फाइव परसेंट सिर्फ पावर सेक्टर रिफॉर्म जो आप करेंगे उसके लिए आपको दिया जाएगा, नहीं तो थ्री पॉइंट फाइव परसेंट ही आप कर पाएंगे कमिंग ईयर में।
फिस्कल पोजीशन देख लेते हैं इंडिया की क्या रहने वाली है। बहुत इंपॉर्टेंट स्लाइड है, इसको आप ध्यान से देखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है आपके लिए। तो फिस्कल डेफिसिट जो है कमिंग ईयर में बजटेड किया गया six point four percent of the G D P. Very very important point, ये आपको याद रखना है, six point four percent. Fiscal deficit जो पिछले साल का रहने वाला है, पहले सिक्स पॉइंट एट बजट किया गया था, लेकिन वो रहा six point nine percent, revise estimate है ये, इसको कम करके सिक्स पॉइंट फोर हम करंट ईयर में करने वाले हैं। नॉमिनल जी डी पी जो है उसकी ग्रोथ रेट जो है अगले साल रहने वाली है इलेवन पॉइंट वन परसेंट। तो जो नाइन पॉइंट टू परसेंट था वो रियल जी डी पी की ग्रोथ है, और जो नॉमिनल जी डी पी है वो इलेवन पॉइंट वन परसेंट का ग्रोथ एक्सपेक्ट कर रहे हैं। ये चार्ट मैंने आपको पिछले साल भी दिखाया था डेफिसिट ट्रेंड। तो ये पहले जो हमारे प्री कोविड एरा के थे, आप देख सकते हैं हम गिरा रहे थे, जो हमारे डेफिसिट को कम करते जा रहे थे, अलग अलग deficit, fiscal deficit, revenue deficit, primary deficit, जो इसमें मैं दिखा रखे हैं ग्राफ के अंदर। तो अगर आप बेसिक ये एक नॉर्मल सिंपल सा ग्राफ भी ऐसे पेन से बना देंगे तो बहुत फर्क पड़ता है। तो आप देखिए प्री कोविड एरा में हमारा डेफिसिट फाइव पॉइंट नाइन से हम थ्री पॉइंट फोर तक ले आए थे फिस्कल डेफिसिट को। उसके बाद क्या हुआ, जब कोरोना आया तो हमें को एक्सपेंडिचर करना पड़ा, गवर्नमेंट को अलग अलग स्कीम्स लानी पड़ी, गर, गरीब योजना थी, गरीब कल्याण योजना जो थी, तो उसकी वजह से जो बहुत एक्सपेंडिचर हुआ गवर्नमेंट का एक्स्ट्रा, हमने फिस्कल डेफिसिट जो है हमारा nine point two percent of the G D P चला गया, क्योंकि एक तो हमारा एक्सपेंडिचर बढ़ गया, ऊपर से हमारी इकोनॉमी दो तीन महीने बंद रहती थी दो सालों में, क्योंकि कोविड की वजह से लॉकडाउन लगा रहता था। तो आपका एक तो न्यूमरेटर भी कम हो गया और डिनोमिनेटर आपने बढ़ा दिया, एक्सपेंडिचर बढ़ा दिया, तो फिस्कल डेफिसिट नाइन पॉइंट टू तक हो गया। अब इसको कम करके six point eight six point nine percent लाएंगे और अगले साल हम इसको सिक्स पॉइंट फोर कर देंगे। ये एक सिंपल सा ग्राफ आप याद कर सकते हैं, किसी भी क्वेश्चन में आप बना सकते हैं डेफिसिट का, ठीक है। ये कहाँ कहाँ से आएंगी ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इसको स्किप कर देते हैं फॉर the time being. अब देख लेते हैं ये इंपॉर्टेंट पॉइंट जो हमने पूरी अभी तक पढ़ी हमारी बजट के बारे में कंप्लीट हो गया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको क्या क्या याद रखने हैं ये मैंने रेड में मार्क कर दिए हैं, आप इनको याद कर लेंगे तो काफी रहेगा, ठीक है। Growth is estimated at nine point two percent, sixty lakh new jobs, P L I scheme in fourteen sectors, government expenditure thirty nine point four five lakh crore, capital expenditure seven point five lakh crore, increase of thirty five point four percent. Screenshot ले लीजिए, रेड याद करना है आपको। अमृतकाल क्या है ये हमने जाना, ठीक है। ये चार पिलर्स कौन कौन से हैं, inclusive development, Gati Shakti, productivity enhancement and financing of investment, ये आपको याद रखना है। फिर इंपॉर्टेंट स्कीम्स देख लेते हैं। पर्वतमाला के बारे में जाना, नेशनल रोपवे डेवलपमेंट प्रोग्राम, इसमें आठ करे गए हैं सिलेक्ट, सिक्सटी किलोमीटर लाइन बनाई जाएंगी पर रोपवेज बनाए जाएंगे, five inter river linking projects बनाए जाएंगे, कैन बेटवा को चौदह सौ करोड़ दिए गए हैं, डिजिटल यूनिवर्सिटी सेटअप की जाएगी, सक्षम आंगनबाड़ी, पी एम डिवाइन योजना वेरी इंपॉर्टेंट नॉर्थ ईस्ट के डेवलपमेंट के लिए चौदह सौ करोड़ पंद्रह सौ करोड़ माफ कीजिएगा एलोकेट किए गए हैं। Sixty eight percent of the capital budget जो कि डिफेंस के लिए है वो हमने डोमेस्टिक इंडस्ट्री के लिए एनमार्क किया, जो कि दस परसेंट ज़्यादा है पिछले साल से।
ई पासपोर्ट्स लाएंगे, battery swapping policy, digital rupee यानी ई रूपी जो कि क्रिप्टो करेंसी होगी आर बी आई द्वारा। FiscalDeficit कितना रहेगा अगले साल six point four percent, current year में कितना है सिक्स पॉइंट नाइन परसेंट और लास्टली नॉमिनल जी डी पी रहेगा इलेवन पॉइंट वन परसेंट। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो बजट के ऊपर। सारे के सारे पॉइंट कवर करने की मैंने कोशिश की है। इसके अंदर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने आपको बता दिया क्या क्या आपको याद रखने हैं एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। तो मैं आशा करता हूँ ये आपको वीडियो पसंद आया होगा और यहाँ तक देखा ही है दोस्तों तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिए, नए हैं चैनल पे सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को हिट कर लेना जिससे कि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलते रहे और वही एक्चुअल रिवॉर्ड है हमारा इतनी मेहनत करने का आपके साथ। तो दोस्तों अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए bye bye and happy learning.